प्रतिदिन माता काली की पूजा करने से आपके साथ क्या होता है, आपके घर में क्या होता है और आपके जीवन में क्या क्या चमत्कार होते हैं। जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी माता काली की प्रतिदिन अगर आप लोग पूजा पाठ करते हैं अपने घर में तो आपके जीवन में कौन-कौन से चमत्कार होते हैं और आपके साथ क्या-क्या होता है, ये सब मैं आज इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो बताने से पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हों तो चैनल को subscribe to like share comment ज़रूर कर देना, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलती रहेगी जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए अब मैं आपको पहले बताऊंगी। देखो, प्रतिदिन होता है यानी कि माता काली की रोज़ पूजा पाठ करनी। दो टाइम होते हैं, एक होता है सुबह और एक होता है शाम, ठीक है, और एक होता है रात को बारह बजे के बाद। इस समय तो नॉट पॉसिबल होता है भक्ति करने वालों को, मतलब कि बारह बजे के बाद जल्दी से कोई कर नहीं पाता, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप सुबह उठकर जल्दी माता काली की पूजा पाठ करें और फिर शाम के समय छः बजे के बाद फिर आप माता काली की पूजा पाठ करें। तो आपको एक भी दिन में कभी गैप नहीं देना है। खास करके अगर आपको जितना आप अपनी भक्ति में गैप दोगे, यानी कि दिन छोड़ोगे, अपनी पूजा पाठ दिन बनाकर करोगे। बहुत से लोग मेरी आंखों के सामने मैंने देखा है दिन बनाकर पूजा पाठ करते हैं, यानी कि एक चुन लेंगे मंगलवार का दिन, एक चुन लेंगे शनिवार का दिन, एक चुन लेंगे सोमवार का दिन। भाई दिन बना के पूजा पाठ करने से देखो, साधारण इंसान करे तो सही है। अगर आप एक अच्छे भगत बनना चाहते हैं, माता काली की सवारी प्राप्त करना चाहते हैं और उसके साथ साथ माता काली की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं, यानी कि ढेरों सारी शक्तियाँ आप लोग प्राप्त करना चाहते हैं, आपकी चाहत है, आपका दिल है, तो आप लोगों को माता काली की कंटिन्यू पूजा पाठ करनी चाहिए। क्योंकि दोस्तों कंटिन्यू पूजा पाठ करने से मैं पहले बताऊं आपको, देखो आपके साथ क्या होता है। कंटिन्यू जब आप पूजा पाठ करते हो तो आपको इक्कीस दिन के अंदर अंदर माता काली की कृपा प्राप्त होती है सबसे पहले, ठीक है। सबसे पहले माता काली की आप लोगों को कृपा प्राप्त होती है और जब कृपा आप लोगों के ऊपर हो जाती है, अगर आपने किसी भी सामने वाले व्यक्ति को बोल दिया कि जा तेरा ये काम बन गया, मुंह से ही बोल दिया, तो उस व्यक्ति का काम उसी वक्त बन जाता है। फिर वो आपको बताता है कि भाई तूने मेरा बोला था, ये काम मेरा बन गया, ठीक है। अगर आपके मुंह से कोई भी शब्द निकलता है वो पूरा होने लगता है। जिस जिस व्यक्ति के ऊपर माता काली की कृपा होती है उसी के ऊपर और उसी व्यक्ति के हर एक काम बनते हैं, यानी कि वो सामने वाले किसी भी व्यक्ति के लिए कुछ बोलता है तो वो काम बनने पड़ते हैं, या फिर खुद के लिए कुछ मांगता है वो भी काम उसके होने लगते हैं, ठीक है। इक्कीस दिन के अंदर आपको माता काली की कृपा प्राप्त होती है और उसके साथ साथ आपको जब इकतालीस दिन हो जाते हैं, इकतालीस दिन करते करते आपको माता काली की शक्तियाँ प्राप्त होती है। यानी कि आप जैसे सिद्धि करने बैठते हो तो इकतालीस दिन की हमारी सिद्धि साधना होती है तो उस तरीके से आपको सिद्धियाँ प्राप्त होती है। जो हम रेगुलर कंटिन्यू पूजा पाठ करते हैं ना, ये एक सिद्धि में ही आ जाती है। यानी कि सिद्धि जब हम करने बैठते हैं तो सिद्धि में भी कंटिन्यू टाइम टेबल से पूजा पाठ होती है और रेगुलर हम जो करते हैं कंटिन्यू वैसे ही बिना सिद्धि के तो भी हमें रोज़ ही पूजा पाठ करनी पड़ती है। तो ये एक तरीके से सिद्धि ही मानी जाती है, ठीक है, प्रतिदिन पूजा पाठ करने से। तो आपको इनसे क्या क्या शक्तियाँ प्राप्त होती है ये तो मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि आपकी लाइफ में क्या क्या चमत्कार होते हैं जब आप प्रतिदिन पूजा पाठ करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊं, आपके घर में अगर कोई भी बीमार व्यक्ति है या आपकी बहन हो, भाई हो, कोई भी हो, आपका कज़न हो, चाचा का लड़का हो, चाचा की लड़की हो, ताऊ का लड़का, ताऊ की लड़की, बुआ के लड़के, बुआ की लड़की, जो भी आपके घर में हो, बीमार व्यक्ति हो, ठीक है, वो व्यक्ति ठीक होने लगता है अपने आप ही। क्योंकि जब माता काली आपके घर में प्रवेश करती है, कदम रखती है, तो जो नेगेटिव शक्तियाँ होती हैं वो अपने आप ही भग जाती हैं। समझ रहे हो आप? क्योंकि माता काली के मारने से पहले वो अपने आप ही खुद भग जाती हैं। तो आपके घर में सुख शांति भेव हमेशा के लिए बना रहता है, ठीक है। तो ये शक्तियाँ खुद अपने आप भाग जाती है जब माता काली आपके घर में प्रवेश करती है। तो जो भी व्यक्ति के ऊपर कुछ भी ऊपरी चक्कर हो, कुछ भी हो, भूत प्रेत, वो व्यक्ति अपने आप धीरे धीरे करके आपके घर में ठीक होने लगता है, ठीक है। उसके बाद फिर आपको अपने घर में जब आप पूजा करते हो कंटिन्यू माता काली की, अगर आप कुछ भी चीज़ माता काली से मांगते हो तो आपके जीवन में वो चीज़ आपको प्राप्त होती है। जो भी आप मांगो माता काली से, वो चीज़ आपको प्राप्त होनी ही होनी है, क्योंकि आप माता काली के सेवक हो और कंटिन्यू माता काली की दिल से सच्चे मन से पूजा पाठ करते हो। तो इसी वजह के कारण आप लोगों को इतनी सारी शक्तियाँ प्राप्त होती है कि मैं आपको बता नहीं सकती इस वीडियो में। ये वीडियो मेरे लिए छोटी पड़ जाएगी, इसके लिए काफ़ी समय होनी चाहिए। तो प्रतिदिन पूजा करने से आपको बहुत सारी शक्तियाँ प्राप्त होती है और उसके साथ साथ आपके जीवन में बहुत सारे चमत्कार होते रहते हैं, जो आप अपनी आंखों के सामने खुद देखते हैं कि हमारे साथ क्या क्या चमत्कार हो रहे हैं। हम जो भी कुछ मांग रहे हैं वो पूरा हो रहा है। अगर हम किसी सामने वाले व्यक्ति के घर में किसी को ठीक कर रहे हैं वो भी हो रहा है। हर एक काम हमारे माता काली करा रही है, ठीक है। तो ये उन्हीं के साथ होता है जो माता काली की कंटिन्यू पूजा पाठ करते हैं, सिद्धि करते हैं, साधना करते हैं। तो सिद्धि साधना भी इन्हीं प्रतिदिनों में ही आ जाती है, जैसे मैंने आपको बताया, ठीक है। इस तरीके से ही आपके जीवन में चमत्कार होते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव।